हेलो फ्रेंट्स मैं संतोष और मैं स्वागत करता हूं आपका किंग इन किचिन में आज मैं आपके लिए बहुत ही स्वादिश्ट और हेल्थी रेसिपी लेके आया हूँ जो कि बनाने बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय लगता है तो आज मैं आपके दुखाऊंगा हाउ तुमेट हेल्थी मिलेट थीचडी मिलेट तो आपको मालूम ही है कि वो बहुत हेल्थी और नुट्रिशेस है लेकिन उसके साथ ही मैं आपको बात बताऊंगा कि किस तरह से और जाला नुट्रिशेस और हम प्रोटीन रिच और सके लेकिन यसी भी बनाना के पहरे चलिए मैं आपको मेट्स के कुछ फाइदे बता दू मिलेट्स कार्डियोस्कलर डिजीजेस वेट और डाइबिकीस को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही फाइदे मन्द है इसमें बहुत ही ज्यादा मात्रा में फाइबर, प्रोटीन और इसमें बहुत है तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे हम हेल्दी मिलेट खिचडी और साथ ही मैं आपको दुखा हुआ कि किस तरह हम उसे और भी ज्यादा न्यूट्रिशन बना सके दूस्तो हेल्दी मिलेट खिचडी बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप मिलेट यहां मैंने एक लिटल मिलेट यूज किया है आप चाहिए तो कोई भी मिलेट यूज कर सकते हैं फिर हमें चाहिए आधा कप मूंग डाल इन दुनों को हमें दू घंटे तक पानी में बिंगो के रखना है फिर हमें चाहिए कुछ वेजिटेबल्स तो यहां में ले रहा हूं कैरेट चॉप किया हुआ फ्रेश ग्रीन बीम्स चॉप कर लेना है आप चाहिए तो और भी कोई वेजिटेबल्स इसमें आड़ कर सकते हैं फिर जिंजर चॉप किया हुआ ग्रीन चिलीस इसे मैंने बीच से काट लिया है दो ग्रीन चिलीस आदा कप फ्रेश ग्रीन पीस अब हमें सारे वेजिटेबल्स को कुक करना है तो पहले हम एक स्टॉक पॉट लेंगे और इसमें हम डालेंगे अराउंड थ्री टाइमस आफ जो हमारा मिलेट्स और दाल है उसका थ्री टाइमस हम पानी लेंगे और मैं यहां कुकर में इसके नहीं पकाऊंगा दाल लिया त्री टाइमस और फिर हम डालेंगे वेजिटेबल्स फिर हम डालेंगे एक टीस्पून रिट चिली पावडर ओन फोर टीस्पून अल्दी पावडर नमक स्वाद अनुसार फिर मैं डाल रहाएं एश गाड जिसमें की फाइबर बहुत ही ज़्यादा होता है और यह वेट लॉस के लिए बहुत ही बहतरीन है सारे वेजिटेबल्स डालने के बाद फिर हम इसमें डालेंगे सोग किया हुआ मिलेट और डाल क्यूंकि मिलेट और डाल में फाइबर और प्रोटीन बहुत ही ज़्यादा होती है इसलिए ब्लड शेगर लेवर को कंड्रोल में रखता है और डाबीटेस के लिए बहुत ही लाबदायक है फिर हम इसे बंद करके 20 मिनिट तक पकाएंगे और मैं यहां पर हीट इदम कम कर दे रहा हूं अगर आप गैस पका रहे हैं तो इदम लो फ्लेम में पकाईएगा क्यूंकि इससे जिसे मैंने पहले कहा विजटेबल्स का जो फाइबर है और न्यूट्रेंट्स है वो खराब नहीं होगा और इस विसल की खासित यह कि इसका जो लिड है वो एक स्पेशल लिड है वो इसके न्यूट्रेंट्स को लॉक कर देता है अब देख रहे हैं किस तरह उपर में वाटर सील फॉर्म हो गया है तो इससे यह न्यूट्रेंट्स को अपरेट होने से बचाता है तो 20 मिट होगी अब हम डालेंगे इसमें टोमाटोस तो हम टोमाटोस पहले नहीं डाल रहें क्यूंकि अगर हम पहले डालेंगे तो यह पूरा गल्द आएगा तो में इसे पूरा गलारा नहीं है इसे थोड़ा क्रंची रखना है तो टोमाटोस डालने के बाद हम इसे और मिदा लेंगे एक टेबल स्पून घी इसमें आड़ करेंगे एक टी स्पून जीरा पिर हम डालेंगे लसन, लसन को हमने चोटे पिसिस में काट लिया है फिर हम डालेंगे एक मीडियम पियाज यहां में शैलेग्स यूज कर रहा हूं और आप चाहे तो साधा प्याज भी यूज़ कर सकते हैं फिर में डालोगा उसमें हीन पौडर कड़ी पत्ते जब प्याज अच्छी तरह पाग जाए तो उसे हम एड़ कर लेंगे कुप किया हुआ मिलेट और दाल के साथ अब अच्छी तरह हम इसे स्टीर कर लेंगे और हमारा हेल्दी मिलेट खिचली बन के रेडी हो गया है आप यह बना के दुरूर टाई कीजिएगा और मेरे कमेंट बॉक्स में आप दुरूर बताया कि आपको यह खिचली कैसे लगी थैंक यू अबना के लूग Lengy स्टीर कर अबूर स्टीर कर तका हमारे कि अच्छी है न के लाच प्वाइंगे अज़ को रूर लेट बता है नप्रमिज न चूरूर ओक्रों घ्जिए लिए न नक्याएंगे लिए पूर आपको तक्तीर को कि युट एल सुर्वाय कर दिपक पर्मीन दिए्ट का रफ ट्रबीट कीजिए स्वार्णाइब कि न। धिए गया है व्याज़ स्वारत और गाल कर देख दिए भी एंग्याव तो गांगे विए ऱुट एनग्ट को सेंगे खिक जो उप्याओी उप्ट भाव झाड़ी टा थ वा कर्यो हो रzeitig मेरаш लक्सि द है सिा है